हेलो दोस्तों 11 किलो hammer मशीन में पेयर पास प्रॉब्लम आपके साथ कुछ शेयर करते हैं। देखिए 11 किलो hammer मशीन में जो bosch कंपनी का 11 किलो hammer मशीन है, उसमें जो armature फिटिंग होता है तो ये सौ मास्टर कंपनी का armature है। देखिए, नया armature, आपके साथ कुछ डिटेल्स जानकारी शेयर करते हैं। तो इसमें जो मशीन मैंने जो प्रो गेन कंपनी का एक मशीन ओपन किया था, उसमें कुछ पेयर पास डैमेज हो गया था armature, उसमें connectingrod, O ring. तो देखिए उसमें जो armature है ना, वो armature bosch कंपनी का जो 11 किलो hammer मशीन है उसके साथ मैच करता है। तो armature मैच हुआ था, मैंने bosch कंपनी का मशीन का ही कुछ पेयर पास ऑर्डर किया था। तो उस पेयर पास इस मशीन में कुछ कुछ फिट होता है और कुछ कुछ फिटिंग नहीं होता है। उसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है तो आपके साथ रियल में शेयर किए हैं। तो देखिए मैंने उसमें connectingrod, piston, O ring order किया था। देखिए connectingrod तो आपके साथ हम शेयर करते हैं। तो बाहर करके गियर के साथ मैच करके तो आपके साथ जितने भी जानकारी है आपके साथ हम शेयर करते हैं। देखिए connectingrod मैंने बाहर कर लिया, फाइबर का connectingrod है। तो मशीन में connectingrod नहीं मिला था, लोहे का connectingrod बना के उसको चलाने की कोशिश किया, तब उसमें वाइब्रेशन होने के बाद बैरिंग टूट गया, armature भी डैमेज हुआ है। देखिए तो फाइबर का, ये फाइबर बहुत ही अच्छे क्वालिटी वाला है, कंपनी का ओरिजिनल नहीं है, मार्केट में जो चालू है वही है। तो piston मैंने ओरिजिनल bosch कंपनी का लेके आया है। देखिए ये जो connectingrod इसको बना के इसमें फिटिंग किया था, तो बना के फिटिंग करने पर फाइबर का जो connectingrod है उसमें वेट बहुत ही कम होता है, लोहे बहुत ही ज़्यादा होता है वेट, उसमें वाइब्रेशन भी होता है, फाइबर में वाइब्रेशन नहीं होगा, टूटेगा नहीं जल्दी। तो इसीलिए कंपनी इसमें फाइबर का बनाया है। और ये मशीन बहुत ही लाइट होता है। मैंने पिन भी एक ऑर्डर दिया था, तो पिन तो बिल्कुल ठीक था, फिर भी मैंने पिन ऑर्डर किया था। तो उसमें piston नया डालेंगे तो सभी हम नया उसमें फिटिंग करेंगे, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा तो ठीक हो जाए। तो उसमें piston थोड़ा ख़राब हो गया था, मैंने bosch कंपनी ऑर्डर किया था। तो bosch कंपनी का देखिए ओरिजिनल piston है, ओपन करने के बाद आपके साथ शेयर करेंगे। ये जो piston है ना, उसके जो कंपनी वाला piston है उससे छोटा, तो देखेंगे तो आपको पता चलेगा तो क्या प्रॉब्लम होते हैं। तो सभी पेयर पास मैच नहीं होते हैं, कुछ कुछ मैच होता है। तो जो रियल है आपके साथ शेयर करते देखिए bosch कंपनी का ओरिजिनल piston फाइबर का है, तो कंपनी ऐसे ही बनाया है। तो जो प्रोगेन कंपनी का मशीन है उसके अंदर जो piston दिया था, piston का साइज आप देखिए, देखने में भी अलग है और साइज थोड़ा बड़े है। देखिए साइज में बड़े लग रहा है, उसमें सिलेंडर भी बड़े हैं, armature मैच होता है, गियर मैच होता है। देखिए इसमें जो साइज आपको देख के पता चल रहा है, bosch कंपनी का जो piston है उसमें साइज छोटे हैं। तो ये जो प्रोगेन कंपनी का मशीन है उसमें o ring ख़राब हुआ है, तो o ring को चेंज करना है। तो मैंने bosch कंपनी का मशीन में जो फिटिंग होता है वो तो o ring लेके आया, उसमें सब फिट नहीं होगा। फिट करने की कोशिश भी किया, उसमें रिजल्ट नहीं आया है अच्छे। तो उसमें जो जहाँ पे बैरिंग फिटिंग होता है उसमें जो roller bearing फिटिंग होता है ना, वो roller bearing भी बड़े हैं। तो ओपन करने के बाद आपके साथ शेयर करेंगे।
तो oring भी हम लेके आए थे, देखिए दो oring. तो ये oring bosch company machine में फिटिंग होता है, जो मशीन मैंने ओपन किया उसके साथ फिटिंग नहीं होगा। तो उसका oring खोल के दोनों oring के साथ कंपेयर करके आपके साथ शेयर कर देते हैं। देखिए मशीन के साथ जो गियर है उसके अंदर हम connectingrod को फिटिंग करके देख लेते हैं। देखिए फिटिंग तो बड़े से हो रहा है। कंपनी के साथ जो connectingrod था मेरे को पता नहीं है क्या था, तो मैंने पहली बार काम नहीं किया है, दूसरी बार कर रहा हूँ, किसी ने इसको repair किया है। तो मैंने bosch कंपनी का ऑर्डर किया था तो उसके armature इसमें मैच हो रहा था, इसीलिए मैंने उसी का मैंने बहुत दिन पहले एक गियर चेंज किया था। तो 11 किलो hammer का उसी गियर के साथ हम मैच करके देख लेते हैं। जो मेरे पास मशीन है उसका गियर के साथ ये मैच हो रहा है, यहाँ से ख़राब हुआ था तो स्लिप हो गया था, तो एक गियर को चेंज किया था मैंने, तो मेरे पास रखा हुआ था, उसी को मैच करके मैं देख लिया, दोनों गियर तो बिल्कुल एक जैसा ही है। तो bosch कंपनी का armature फिट हो रहा है, तो bosch कंपनी का गियर भी उसमें फिटिंग होते हैं। तो इसमें जो स्ट्राइकर होता है ना, स्ट्राइकर का जो oring है, ये oring इसमें फिटिंग नहीं होगा। oring थोड़ा बड़े हैं और इसमें छोटे हैं, और oring थोड़ा पतले हैं, इस थोड़ा मोटे हैं। तो इसमें खींच के हम बड़ा करके इसको फिटिंग कर भी दे, उसमें काम नहीं आएगा, तो वो भी करके देखते हैं, तो आपके साथ शेयर करते हैं। देखिए दोनों oring एक साथ हम रख के देखा है, तो जो प्रो ग्रीन कंपनी का मशीन है उसमें oring थोड़ा बड़े हैं और bosch कंपनी के जो मशीन के oring है ना वो छोटे हैं, उसको फिटिंग बड़े से नहीं हो रहा है। जब ज़बरदस्ती इसको फिटिंग करके देखते हैं तो बड़े से तो फिटिंग हो गया है, तो अंदर चला गया oring, तो छोटे हैं तो अंदर चला जाएगा, उसके अंदर हम फिट करके देखते हैं तो फिटिंग तो हो रहा है, उसमें उतना अच्छा काम नहीं हो रहा है। तो ऐसे हम फिट करके छोड़ सकते हैं, वो काम नहीं होगा, मेरा नाम ख़राब हो जाएगा, और किसी का ऐसे करना भी नहीं चाहिए। तो मशीन में बहुत सारे सामान उसमें मैच नहीं हो रहा है। तो इसमें क्या है, जो roller bearing फिटिंग होता है armature के अंदर, वो भी नहीं फिटिंग हो रहा है। तो spare parts नहीं मिलने के वजह से ये मशीन हम फिट नहीं कर पाया। जो 11 किलो hammer मशीन में bosch कंपनी का मशीन का कुछ कुछ spare parts उसमें मैच होता है, armature बड़े बड़े गियर मैच हो रहा है, दूसरे कुछ भी spare parts इसमें मैच नहीं हो रहा है। जहाँ पे बेरिंग बैठते हैं तो armature का आगे और roller bearing वो भी बड़े हैं, उसमें जो पैड लगते हैं वो भी इसमें फिट नहीं हो रहा है। दूसरे जो चाइनीज़ मशीन मार्केट में मिलते हैं bosch कंपनी का सभी spare parts लगभग लगभग मैच हो जाता है, बड़े से फिटिंग भी होता है, तो इसमें ऐसे नहीं हो रहा है। तो मशीन को हम oring तो चेंज करना है, oring ख़राब हो गया, उसको चला नहीं पाएंगे, तो armature फिट हो जाएगा, उसमें जो roller bearing टूट गया उसका साइज अलग है।
Roller bearing उसका मॉडल नंबर देखा के बैरिंग हाउस से हम ऑर्डर करके ले आ सकते हैं। बैरिंग तो मिल जाएंगे, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। उसमें जो oring है ना, oring फिटिंग नहीं होगा। उसमें piston थोड़ा ख़राब हुआ है, piston भी हम चेंज नहीं कर पाएंगे। तो हमें ये जो piston है कौन सी कंपनी के साथ मैच हो रहा है, हमें उसको ढूंढना है, तो कोई बता भी नहीं सकता। मॉडल नंबर से हम ऑर्डर करते हैं तो मॉडल नंबर इसमें मैच नहीं होगा, इतना टाइम किसी के पास होते नहीं है। तो हम दिल से सभी को रिक्वेस्ट करेंगे, आपको मशीन खरीदना है, ब्रांडेड मशीन खरीदो, आपको ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आपको सस्ते वाला जो भी मशीन होता है आप खरीद लेते हो, चाइनीज़ वाला मशीन खरीदते हो, उसमें पेयर पास नहीं मिलेंगे तो कितना भी अच्छा मशीन हो आपको फेंकना है। तो ये मशीन मैंने फिटिंग नहीं कर पाया, मेरे को बहुत कष्ट हुआ है। तो आपके साथ हम रियल में शेयर करते हैं। तो इसमें फील्ड कॉइल हम पहले फिट कर लेते हैं, तो मशीन को हमें रख लेना है, तो इसमें फिटिंग करते हैं। तो उसके बाद हम बैरिंग ओपन करेंगे, आपके साथ कुछ शेयर भी करेंगे। और इसमें जो फील्ड कॉइल का क्वालिटी है बहुत ही अच्छे है, मैंने देखा इसमें फील्ड कॉइल मशीन में जो भी पेयर पास कंपनी दी है बहुत ही अच्छे है, अब बहुत ही हेवी बनाया है। इसमें काम भी बहुत अच्छे से करते हैं, बहुत अच्छे मशीन है। इसमें स्विच आपको फाइव किलो hammer मशीन में जैसे स्विच होता है ऐसे ही स्विच दिए हैं। और इलेवन किलो मशीन में स्विच आप लॉक करके चलाना है, उसमें स्विच बंद नहीं कर पाओगे। ये मशीन में जो फिटिंग्स दिया है बहुत ही अच्छे है, मेरे को बहुत अच्छा लगा। इसमें पेयर पास नहीं मिला इसलिए मेरे को दुख हुआ। तो आपको ये मशीन का कुछ भी पेयर पास कहाँ से हम खरीद सकते हैं, इसलिए डीलर कहाँ भी है, आपको उस डीलर का एड्रेस मेरे को कमेंट बॉक्स में शेयर करना है, तो मशीन को हम repair कर पाएंगे। तो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। देखिए इसमें जो roller bearing अंदर में रहता है ना, वो टूट गया है। इसमें जो Oil seal है ना, Oil seal देखिए, इसमें oil पैड होता है, इसमें Oil seal दिया है, बहुत ही अच्छा फिटिंग्स किया है। Oil seal ही बेस्ट होता है, oil पैड अच्छा नहीं होता है। देखिए ऐसे oil पैड रहते हैं, तो इसमें Oil seal दिया है, बहुत ही अच्छा फिटिंग्स बनाया है कंपनी ने। तो हम दिल से इसको सैल्यूट करते हैं, कंपनी बहुत ही अच्छे टेक्नोलॉजी बहुत ही अच्छे स्पेयर पार्ट्स उसमें यूज़ किए हैं और बहुत दिन तक चलते भी हैं। उसमें roller bearing टूट गया है। roller bearing टूटने का वजह है उसमें जो connectingrod यूज़ किया ना, फाइबर का यूज़ करना था, उसमें लोहे का यूज़ कर दिया। लोहे का यूज़ करने से उसमें बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन हुआ है। वाइब्रेशन होने से बाद roller bearing टूट गया अंदर से। तो हमें roller bearing को बाहर करना है, तो आपके साथ शेयर भी करना है। तो पहले हम Oil seal को बाहर कर लेते हैं, अच्छे से साफ सफाई कर लेते हैं। तो Oil seal बाहर करने के बाद उसमें एक सर्क्लिप होता है, सर्क्लिप को हमें बाहर करना है। उसके बाद बेरिंग बाहर होते हैं। देखिए आपको सर्क्लिप दिखाई दे रहा है। सर्क्लिप को इनर लॉक प्लस से हम इसको बाहर करना है। देखिए सर्क्लिप बाहर हो गया। सर्क्लिप का साइज़ भी थोड़ा बड़े लग रहा है, तो जो मशीन होता है उसमें छोटे होता है। तो उसके अंदर बेरिंग है, अच्छे से साफ सफाई कर लेते हैं। ये आपको बेरिंग दिखाई दे रहा है, बेरिंग का साइज़ आपको बड़े लग रहा है। तो इसमें सर्क्लिप के साइज़ भी बड़े हैं, तो आपको ऐसे पता नहीं चलेगा। जो बेरिंग इसके अंदर फिटिंग होता है, मैंने पिछले बार एक मशीन में आपको दिखाया था, उसको बेरिंग को मैंने तोड़ के बाहर किया था। तो ये बेरिंग तो पहले से टूट गया है, उसको पीछे से टक्कर मार के हमें इसको बाहर करना है। देखिए बेरिंग बड़े से बाहर हो गया है, तो अच्छे से हम साफ कर लेते हैं।
देखिए बैरिंग बड़े से बाहर हो गया, बैरिंग का साइज़ भी आपके साथ शेयर कर देते हैं। देखिए बैरिंग बहुत ही बड़े हैं और जो भी 11 किलो मशीन होता है, जो bosch कंपनी ने तैयार किया है, उसमें जो बैरिंग फिटिंग होता है वो छोटे हैं, साइज़ में छोटे हैं। तो मेरे पास एक पुराना है, पुराना को इसको फिटिंग करेंगे, नया फिटिंग नहीं करेंगे तो ख़राब होने का चांस होता है। तो आपके साथ शेयर कर दे, साइज़ दिखा देते हैं। मैंने पिछले बार एक बैरिंग ओपन किया था, उसको तोड़ के, तो ये भी टूट गया है। तो टक्कर मार के जब भी इसको बाहर करते हैं टूट जाता है। तो हमें बड़े से इसको बाहर करना है, तो हमें इनार पुलर खरीदना है। तो मैं पुलर खरीदेंगे तो आपके साथ शेयर भी करेंगे। तो सभी अच्छे काम करने के लिए सभी पेयर पास को हमें खरीदना है, थोड़ा महंगे होता है। तो मेरे पास इतना पैसा अभी तो नहीं है, तो हम कोशिश कर रहे हैं, कलेक्शन कर रहे हैं खरीदने के लिए। देखिए इसमें फ्लैश लाइट ऑफ करके आपको साइज आपको दिखा रहे हैं। देखिए साइज इसमें आपको दिख रहा है, अच्छे से कुछ समझ नहीं पा रहे हैं तो थंबनेल में आपको दे देंगे नंबर। मैंने दूसरे बैरिंग ले लेते हैं, छोटे साइज़ का जो बैरिंग है। देखिए ये बैरिंग मैंने मशीन में फिटिंग था, इसको बाहर किया था, वीडियो भी आपको देखने को मिलेंगे। देखिए दोनों बैरिंग बिल्कुल अलग है, अंदर वाला अंदर का जो साइज़ है ना सेम है, बाहर का साइज़ थोड़ा बड़े है। तो अंदर में आपको इसमें दो बैरिंग एक जैसा ही है, अंदर में फिट हो जाएगा armature के साथ। देखिए ये बैरिंग अंदर डालेंगे तो अंदर चला जाएगा। देखिए बैरिंग तो ये बैरिंग मार्केट में आपको खरीदने को मिल जाएंगे। सभी powertools, जो भी powertools डीलर है तो उसके पास आपको 11 किलो का roller bearing बोलने से दे देगा। देखिए ये जो पैड है ये भी खरीदने को मिलते हैं। देखिए ये भी अंदर चला गया, बहुत ही ईजी है। तो इसमें बैरिंग का साइज़ थोड़ा बड़े है, इसीलिए ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है। तो बैरिंग हमें डीलर से ऑर्डर करना है, Oil seal भी मार्केट में ढूंढ के लेके आना है। तो मॉडल नंबर से ऑर्डर करेंगे तो नहीं मिलेंगे। देखिए armature दोनों बिल्कुल एक जैसा है, तो bosch कंपनी का मशीन के साथ मैच हो रहा है, तो bosch कंपनी का पेयर पास में फिटिंग होंगे। तो इसमें ऐसे नहीं हो रहा है, इसमें सब पेयर पास अलग अलग है। ऐसे प्रॉब्लम कभी देखा नहीं, पहली बार देखा तो आपके साथ मैंने शेयर किए हैं। छोटे वाला जो बैरिंग है ना, पुराना वाला जो armature, उसके साथ भी फिटिंग हो रहा है। तो फिटिंग तो होगा इसी का, तो इसमें बैरिंग है, कंपनी ने इसको तैयार किया है, तो इसमें जो फिटिंग्स है वो थोड़ा अलग है। आप जब भी मशीन खरीदते हो आपको देख के खरीदना है। तो ये वीडियो से आपको कुछ सीख मिलेंगे, तो इसीलिए हमने शेयर किए हैं। तो आपको भी ऐसे मशीन नहीं खरीदना है, आपको ब्रांडेड मशीन खरीदना है। सभी पेयर पास को आपको मिलेंगे, पेयर पास नहीं मिलने पर आपको मशीन को फेंकना नहीं पड़ेगा।